ईश्वर को हम कई नामों से याद करते हैं। हम उसे ईश्वर कहते हैं क्योंकि वो ईशों का वर है, सीनियर मोस्ट गॉड है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि हम और ईश्वर और ईशों की कल्पना भी कर रहे हैं और उनमें से जो सीनियर मोस्ट है उसको ईश्वर कह रहे हैं। हम उसको अल्लाह कहते हैं। ये दो शब्द हैं, अल इला। अल तो अंग्रेज़ी का दी है, इला का अर्थ है पूज्य, वर्शिपेबल, काबिल इबादत। तो उसका नाम तो नहीं हुआ, काबिल इबादत है वो, वर्शिपेबल है वो, उसको हम गॉड कहते हैं। कोई शब्द तो नहीं है ये, ये तो तीन अक्षर हैं, G O D. G generator, O operator, D destroyer. तो महाशक्तियाँ तीन जो हैं, जन्म देना, पालना और मारना, इन शक्तियों का समूह ब्रह्म है, इसलिए हम उसको गॉड कहते हैं। ये नाम सब हमारे दिए हुए हैं, उसका कोई नाम नहीं है। वो अनाम है क्योंकि वो अजन्मा है, वो नित्य है, वो शाश्वत है, वो उसी ने जन्म दिया है सबको, उसको जन्म कोई नहीं दे सकता। इसलिए ईश्वर को हम अपने बनाए हुए नामों से याद करते हैं, उसका तो नाम है नहीं। अब जो नाम हमने दे दिए, क्या ये सत्य है या हमारी कल्पना है? सत्य और असत्य में भेद करना बहुत ज़रूरी है। सत्य वो है जो दिखाई दे रहा है, लेकिन वो सत्य होता नहीं है। उसके परे भी जो अदृश्य है वो भी सत्य हो जाता है। आपने स्वप्न देखा, स्वप्न में आप राज सिंहासन पे बैठे थे, सिर पे राजमुकुट था, आपने देखा, इसलिए इसे सत्य होना चाहिए। लेकिन ये सत्य नहीं है क्योंकि आप राज सिंहासन पर नहीं थे, राजा नहीं थे, राजमुकुट पहने हुए नहीं थे। तो सत्य जो आपने देखा वो भी असत्य बन गया। तो अगर हम सत्य और असत्य में भेद करना नहीं सीखते हैं तो असत्य हमें प्रिय लगने लग जाता है, अच्छा लगने लग जाता है, रुचिकर लगने लग जाता है।
आपने एक व्यक्ति को पानी में डूबते हुए देखा, आपने देखा, इसलिए सत्य है वो, लेकिन नहीं, थोड़ी दूर जाके लहरों ने उसे बाहर फेंक दिया किनारे पे और वो जीवित खड़ा हो गया। आपका देखा हुआ सत्य भी असत्य बन गया, क्योंकि आपके सत्य के अनुसार तो व्यक्ति मर गया था, लेकिन वो व्यक्ति तो जीवित निकला। सत्य हम नहीं हैं, सत्य केवल ईश्वर है। हम नहीं हैं का अर्थ है कि हम ये समझते हैं कि हम, हमारा परिवार, हमारा आस पड़ोस, हमारा माहौल, हमारा वातावरण, हमारा संसार, ये सब सत्य है। सत्य नहीं है, क्योंकि शरीर एक दिन नहीं रहेगा। आपने घर बना लिया, आप समझते हैं आपका मकान है, आपके बाद कोई और इसमें रहेगा, मकान तो आपका नहीं रहेगा। तो सत्य बदलेगा, क्योंकि सत्य को अपने अंतिम चरण तक पहुंचना होता है। असत्य के माध्यम से हम सत्य को नहीं पकड़ सकते। ये शरीर सत्य नहीं है। इस शरीर के भीतर बैठी हुई आत्मा जो ब्रह्म का अंश है, वो सत्य है। तो उस सत्य तक पहुंचने का प्रयास किए बिना अगर हम दुनिया भर की चीज़ों को सत्य मान लेंगे तो फिर हम असत्य के पीछे चल पड़ेंगे। असत्य को जब बार बार दोहराया जाता है तो वो संस्कार बन जाता है। इसी संस्कारवश आपने अपने माता पिता के द्वारा जो दिखाया गया, जो सुनाया गया, जो बताया गया, उसको सत्य मान लिया। माता पिता मूर्तियों की पूजा कर रहे थे, आपने मूर्तियों की पूजा शुरू कर ली और मूर्तियों को भगवान मान लिया। आपने ये नहीं सोचा कि जिसको देखा ही नहीं किसी ने, उसकी मूर्ति कौन बना सकता है? जिसको देखा ही नहीं किसी ने, उसका चित्र कौन बना सकता है? लेकिन आपका विश्वास, अंधविश्वास सत्य बनकर आपके जीवन भर साथ चलता रहा। पूरा जीवन आपने इसी में बिता दिया और वास्तविक सत्य की खोज का कभी विचार भी आपको नहीं आया। हम ईश्वर को सच्चिदानंद कहते हैं। ये सच्चिदानंद क्या है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। ये तीन शब्द हैं, सत्य, चिद और आनंद। सत, सत्य। सत्य क्या है कि केवल एकमात्र सत्य है सृष्टि में, वो परमात्मा है।
दूसरा कोई सत्य नहीं है। हर चीज़ झूठ है, हर चीज़ नश्वर है, हर चीज़ अस्थाई है। ईश्वर नित्य है, शाश्वत है, स्थायी है, शुद्ध है। इंसान न शुद्ध है, न स्थायी है। तो उस सत्य को पहुँचना है, उस सत्य को पकड़ना है। फिर वो चिद है। चिद क्या होता है? शाश्वत, चैतन्य। ईश्वर शाश्वत है, वो न पैदा हुआ है न मरेगा। वो जन्म मरण से परे है, वो ऊंच नीच से परे है, वो भाव और विचार से परे है। ऐसी शक्ति किसी व्यक्ति के पास कितना ही बड़ा हो नहीं हो सकती। ऐसी स्थिति में जब हम ब्रह्म का सत्य खोजते हैं तो हम उसकी शाश्वतता, उसके चैतन्यता को खोजते हैं। और क्योंकि आत्मा उसका अंश है और वो चिद है, इसलिए आत्मा को चिदाभास कहते हैं। आत्मा के पास चेतना है, क्योंकि चेतना शाश्वत के पास होती है, नश्वर के पास नहीं। शरीर नश्वर है, इसलिए इसके पास मन है, बुद्धि है, चेतना नहीं है। चेतना आत्मा के पास है। आत्मा शरीर के भीतर है तो चेतना भी शरीर के भीतर है। जब हम आत्मा को देखने का प्रयास करते हैं तो हम चेतना को भी देख लेते हैं। जब हम आत्मा से बात करना चाहते हैं तो हमारी चेतना हमसे बात करती है। तो इसका शाश्वत रूप जो है चिद का, वो ब्रह्म है। आनंद, आनंद क्या है? लोग समझते हैं कि आनंद शब्द सुख का पर्यायवाची है। पुस्तक पढ़ी आनंद आ गया, फिल्म देखी आनंद आ गया, देर के बाद किसी मित्र से मिले आनंद आ गया, या कुछ अच्छा खाया आनंद आ गया। आनंद नहीं आया। आपको अच्छा लगा, आपको रुचिकर लगा, आपको मज़ा आया, आनंद नहीं आया। क्योंकि आनंद आकर जाता नहीं है। खुशी और मज़ा आकर चले जाते हैं। आनंद शाश्वत रहता है। तो आपने जो आनंद अभी उठाया था किसी भी वस्तु से, वो आनंद नहीं था, वो खुशी थी, अच्छा लगा था आपको। वो परमात्मा को हम परमानंद कहते हैं, क्योंकि परम आनंद तो वही है, लेकिन क्योंकि आत्मा उसका अंश है, इसलिए आत्मा के पास भी आनंद का तत्व है।
उस तत्व को खोजना है, उस तत्व को पकड़ना है और वहाँ तक पहुँचना है जहाँ आनंद ही आनंद है और कुछ नहीं है। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आत्मा शरीर के द्वारा ही परमात्मा तक पहुँच सकती है। ब्रह्मलोक को आनंद धाम कहते हैं। आनंद धाम पहुँचने के लिए शरीर को मेहनत करनी पड़ती है, ध्यान में बैठना पड़ता है, समाधि लगानी पड़ती है, ब्रह्म ऊर्जा का वाहन देना पड़ता है आत्मा को, जिस पर सवार होकर वो ब्रह्म तक जा सके। शरीर नहीं रहेगा तो फिर आत्मा के लिए वाहन कौन बनाएगा? इसलिए शरीर को नकारिए मत, लेकिन शरीर की वास्तविकता को समझ लीजिए कि ये असत्य है। हमें इसके माध्यम से सत्य की खोज करनी है, सत्य तक पहुंचना है। शरीर नहीं रहेगा तो आत्मा फिर क्या करेगी? शरीर छोड़कर मृतलोक चली जाएगी, वहाँ से उसे नए शरीर में भेज दिया जाएगा। मनुष्य समझता है मैं जनरेटर भी हूँ, मैं संतान पैदा कर सकता हूँ, करता हूँ। नहीं भाई, संतान तब मिलती है जब ईश्वर आत्मा भेजता है। कोई भी माँ तब तक गर्भ धारण नहीं कर सकती जब तक आत्मा उपस्थित ना हो, क्योंकि आत्मा नहीं है तो माँ के पेट में शरीर बनेगा किसके लिए? शरीर तो कवच है, शरीर तो वस्त्र है, उसे ओढ़ने वाला ही कोई नहीं है तो वस्त्र बनेगा किस लिए? मनुष्य समझता है मैं ऑपरेटर हूँ, परिवार चला रहा हूँ, बच्चे पाल रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। भाई ये तुम्हारे कर्म हैं जो तुम कर रहे हो, सृष्टि का पालन नहीं कर रहे हो। परिवार का पालन तुम कर रहे हो, ये भी आधा सत्य है, क्योंकि अगर ईश्वर तुम्हें रिज्क ना दे, ईश्वर तुम्हें धन न दे, तो परिवार का पालन भी असंभव हो जाएगा। तुम समझते हो तुम डिस्ट्रॉयर हो, किसी की, किसी को बददुआ दे सकते हो, किसी की हत्या कर सकते हो, किसी का बुरा चाह सकते हो। नहीं, ये भी गलत है, क्योंकि किसी का अगर बुरा तुम्हारे हाथ से होना है तो तुम दोनों के कर्मों का मेल होगा, तब जाकर तुम्हारे हाथ से होगा, अन्यथा नहीं। अगर तुम इस चेतना से विमुख होकर ये कर्म कर लोगे तो एक कर्म बंध बना लोगे। जिन लोगों ने ध्यान के माध्यम से आत्मा को इस योग्य बना लिया है कि वो शरीर छोड़ने के बाद परमानंद में लीन हो जाए, तो फिर एक बात का ध्यान रखिए कि अब अगर आपने कर्म बंध बना लिया कोई भी, तो मोक्ष की अधिकारी होने के बावजूद आत्मा को पुनर्जन्म के लिए आना पड़ेगा। वो पुनर्जन्म अल्प मृत्यु के लिए हो सकता है, माँ के पेट में मृत्यु हो सकती है, छोटी आयु में मृत्यु हो सकती है, लेकिन आना पड़ेगा, क्योंकि वो कर्मबंध जो बना के छोड़ छोड़ गए हो, वो सृष्टि के विधान में तुम्हारे अतिरिक्त उसका भुगतान और कोई नहीं कर सकता। तो परमात्मा को अगर सच्चिदानंद रूप में जानना है, परमात्मा का अगर सच्चिदानंद रूप समझना है, तो फिर उसके अंश को देखो, आत्मा को देखो और अपने भीतर सत्य यानी नित्य, चिद यानी चेतना और आनंद यानी परम सुख, इसकी खोज करो। इन तीनों शक्तियों को जगाओ तो तुम चिदानंद तो नहीं बन जाओगे, लेकिन चिदानंद की प्रतिछाया बन जाओगे, उसका प्रतिरूप बन जाओगे। आत्मा जब शरीर छोड़कर कर्म बंधों से मुक्त होकर अंततः ब्रह्मलोक, आनंदलोक पहुंचेगी, आनंद धाम पहुंचेगी, तो फिर आत्मा भी परम आनंद बन जाएगी। अपने अंदर के ब्रह्मत्व को जगाओ ताकि तुम ब्रह्म बन सको, ब्रह्म तक पहुंच सको।